जय साथियों, जैसे मैंने आपको बहुत पहले ही वीडियो में स्ट्रेटजी में बता दिया था और मैसेज के माध्यम से भी कई लोगों को बताया था कि मानसिक अभिरुचि के पीछे आपको परेशान नहीं हो, इस बार नहीं है, क्योंकि मैंने बता दिया था जब आपकी कंपनी चेंज हो गई तो आपका समझ लीजिए दोस्त दूसरी जो कंपनी आती है वो अपने हिसाब से पेपर पैटर्न सेट करती है। तो ओवरऑल देखा जाए तो प्रीवियस ईयर जैसे आपके दो हज़ार अठारह उन्नीस हुआ था वैसे ही सेम पैटर्न आया था। प्रीवियस ईयर के लिए मैंने बताया था जो प्रीवियस ईयर अगर अच्छे से समझाए तो मैथ रीजनिंग में बहुत बेस्ट करेगा, इसलिए मैंने कहा था मानसिक अभिरुचि आपको नहीं पढ़ना है, क्योंकि हर कंपनी का पेपर पैटर्न बनाने का तरीका अलग होता है। और यहाँ बात करें ओवरऑल जी एस आपकी बहुत ज़्यादा टफ I है, तो जी एस का एक औसत स्कोर देखें तो अठारह से बीस लोग कर पा रहे हैं, बाकी जो टॉपर है पढ़ने में वो पच्चीस तक ही पहुँच पा रहे हैं। तो जी के का यहाँ सबसे बड़ा बोलबाला है और शायद ये मेरिट में आपका सिलेक्शन डिसाइड कर सकता है। और लड़कियों के लिए बहुत ज़्यादा बुरी खबर है कि मैथ के क्वेश्चन आपके काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं, लगभग पच्चीस क्वेश्चन मैथ के आ रहे हैं, तो जिनका मैथ वीक छोड़ के चल रही थी उनके लिए नुकसान हो सकता है, क्योंकि यहाँ आपका मैथ तो आ गया एक्स्ट्रा, ऊपर से आपकी जी के टफ आ रही तो आप वहाँ काफ़ी ज़्यादा जो आपका टारगेट था उससे आप कम कर सकती हैं। तो एक बार ओवरऑल बता बताना कि आपका कितना अटैम्प्ट रहा और आपके कितने क्वेश्चन आ रहे हैं सभी गर्ल्स एंड बॉयज़ में, क्या आपका एवरेज आ रहा है किस कैटेगरी से हिसाब से, ठीक है। और ये जो आपका पी डी एफ है आपको टेलीग्राम पे मैं डाल दूंगा, वहाँ से आप इसको कर सकते हो। ओवरऑल देखा जाए तो जिसने पेपर को बिना डरे किया है वो पेपर अच्छा करके आया, क्योंकि प्रेशर बहुत बड़ी चीज़ होता है, प्रेशर जो ले लिया उसका थोड़ा गड़बड़ होगा। जो अच्छे से बाकी जो लोग यहाँ हवा ही मार रहे हैं घर बैठ के कि मैं इतने सही कर दूँ, तो भाई घर बैठ के पेपर सॉल्व करना और एग्ज़ाम हॉल में सॉल्व करना बहुत चीज़ों में अंतर होता है। अगर आप घर बैठ के यही पेपर कर रहे हैं एक सौ तीस सही कर दे रहे हैं, एग्ज़ाम हॉल में जाएंगे तो एक सौ दस भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वहाँ एक अलग प्रेशर होगा, घर पर आप रिलैक्स होकर कर रहे हैं, तो बहुत चीज़ों का अंतर होता है। आपके पास घर पर कोई समय की पाबंदी नहीं, वहाँ पाबंदी होती, प्रेशर अलग होता है, तो वहाँ एक डर होता है, तो इसलिए वहाँ यहाँ में बहुत डिफरेंस होता है जो कह रहा है। तो बाकी एक देखा जाएगा, अभी देखेंगे ओवरऑल कितना आपका सेफ अटैम्प्ट हो सकता है। तो जी के की बात करें, देखो जी के आपके जैसे लगभग अठारह से बीस क्वेश्चन एवरेज जा रहा है जी के में, अगर बीस के बीस के आसपास है वो भाई बहुत बढ़िया आपने अटैम्प्ट किया, क्योंकि सबका यही एवरेज जा रहा है। और जिनका अभी पेपर बचा है वो लोग क्या करें, जी एस टी टॉपिक को पढ़ ले, दिवस को पढ़ ले, मैंने बताया था दिवस वगैरह आपको आने चाहिए, राजधानियाँ ये सारे। अभी मैं शाम तक एक वीडियो जी के के लिए लेके आऊँगा, कहाँ से आपको जी के को पढ़ना है अंतिम समय में, ठीक है। और बाकी हिंदी की बात करें, हिंदी आपकी बहुत ईजी क्वेश्चन है, जो विवेक सर से अगर पढ़ा होगा लगभग मेरे हिसाब से सैंतीस बटे सैंतीस करने की क्षमता रखता है, क्योंकि विवेक सर के द्वारा मैराथन में मैंने देखा पी डी एफ से काफ़ी क्वेश्चन उसमें फंसे हैं सेम टू सेम। तो एक प्रकार से देखा जाए जो अच्छा है उसको अच्छा करने में कोई भला वो नहीं रखता, ठीक है। तो जी के का आप आ, हिंदी में लगभग आपके सैंतीस क्वेश्चन में आप तीस बत्तीस आसानी से कर लिए होंगे अगर आप घबराए नहीं होंगे, क्योंकि बहुत ईजी आपकी हिंदी थी। और बात करें आपके मैथ में, मैथ में आपका काफ़ी ज़्यादा बोलबाला था, क्योंकि जो बीस क्वेश्चन की उम्मीद लगा रहे थे आपके इस बार मैथ के पच्चीस क्वेश्चन तक आए हैं। तो मैथ में एक नुकसान हो सकता है लड़कियों के लिए, क्योंकि वो लोग मैथ के लिए प्रिपेयर नहीं थी। हाँ, अगर आपने प्रीवियस ईयर के हिसाब से मैंने बताया था, अगर आपने तैयारी किया होगा तो आप अच्छा से पंद्रह क्वेश्चन कर दिए होंगे। अगर प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग आपने प्रीवियस ईयर को अच्छे से समझ लिया होगा तो आपका पंद्रह क्वेश्चन आराम से सही हो गया। और बाकी ओवरऑल करें जिनकी तैयारी अच्छी थी वो बीस तक कर दिए होंगे, पच्चीस में बीस से बाईस क्वेश्चन ये था आपका। और रीजनिंग के लिए बात करें तो रीजनिंग में आपके लगभग पचपन क्वेश्चन जो उम्मीद लगाया था वो नहीं है, आपके अड़तालीस से पचास क्वेश्चन थे, तो चालीस क्वेश्चन आप कर सकते थे। रीजनिंग में एक चीज़ देखो, एनालॉजी चैप्टर से आपके काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं, ब्लड रिलेशन और आपके सीरीज, ये सारे चैप्टर आ रहे हैं। खासकर एनालॉजी से देखा जाए तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके सात आठ क्वेश्चन एनालॉजी से आ रहे हैं कि इसका संबंध इससे तो इसका क्या होगा, ये सारे क्वेश्चन आपके लगभग आ रहे हैं इससे। तो एक प्रकार से देखा जाए कि जिनका आप लास्ट में है, आप देखे होंगे कि मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर और इवनिंग शिफ्ट का पेपर लगभग सेम था, बस क्वेश्चनों में थोड़ा बहुत डिफरेंस था। मैथ रीजनिंग के जी एस के लेवल भी वैसे ही था, हिंदी का भी इसी टाइप से था, तो ज़्यादा अंतर नहीं रहेगा। अन्य शिफ्टों में भी आपका एवरेज यही औसत रहने वाला है। तो जिनका लास्ट में हो भाई घबराए नहीं, इसी हिसाब से अपनी तैयारी करें मैथ रीजनिंग की, आप अच्छा करेंगे इनसे, क्योंकि इनको नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा मिलेगा। आप इनसे ज़्यादा स्कोर लेके आएंगे क्योंकि आपके अंदर एक डर गायब हो जाएगा लास्ट वालों के लिए। तो लास्ट वालों और इसमें बहुत अंतर होगा। अगर ये वाले एक सौ पाँच कर रहे हैं तो आपको एक सौ दस करके आना पड़ेगा। तो एक प्रकार से देखा जाए कि आज के शिफ्ट में एक सौ दस तक अगर आपने कर दिया एक सौ आठ से एक सौ दस जनरल में, तो आप सिलेक्शन ले लेंगे बिल्कुल। बाकी अभी सर्वे होगा, कट ऑफ देखा जाएगा कितना जा सकता है। बाकी एक औसत बता रहा हूँ, एक सौ आठ से एक सौ दस अगर आपने किया है तो आप बिल्कुल सिलेक्शन में हैं, आप सेफ हैं, ठीक है, घबराने की जरूरत नहीं। और लड़कियों की बात करें तो पंचानवे से सौ के बीच में जो किए हैं आराम से आप सेफ हो आज के हिसाब से देखा जाए। और बाकी सर्वे होगा, फिर उस हिसाब से देखा जाएगा क्या आपका कट ऑफ हो सकते हैं, क्या अभी इस चीज़ों को नहीं कर सकते क्योंकि अभी ओवरऑल एग्जाम होगा। लेकिन आज के शिफ्ट के हिसाब से देखा जाएगा क्योंकि लास्ट वालों को नुकसान होगा अगर पेपर ऐसा ही रहेगा, पेपर तो वैसे उन्नीस उन्नीस बीस का ही फर्क रहेगा, तो लास्ट वालों को नॉर्वेशन में थोड़ा नुकसान होगा, लेकिन पहले वाले तो फ़ायदा लेंगे उस चीज़ का। तो आप घबराइए नहीं, अभी बता दूंगा, आप लोग रनिंग पर तैयारी करें, ज़्यादा इधर उधर की चीज़ें ना पड़े। बाकी अगर आपके कोई भी डाउट है तो मुझे पर्सनल मैसेज करके पूछ सकते हैं, मैं आपके सवालों को जवाब दूंगा और कमेंट बॉक्स में भी आपको सवालों के जवाब दूंगा, ठीक है।